खबर हैरान करने वाली है जो हरियाणा के कुरुक्षेत्र से सामने आई है। एक चाय बेचने वाले को बैंक ने इक्यावन करोड़ रुपए का डिफॉल्टर बना दिया है। ये पूरा मामला तब सामने आया जब चाय बेचने वाला राजकुमार एक finance company में पचास हजार रुपए का लोन लेने गया, लेकिन कंपनी ने लोन देने से इनकार कर दिया। बैंक वालों ने कहा कि आपके ऊपर करीब इक्यावन करोड़ रुपए का लोन है। लॉकडाउन की वजह से कारोबार में नुकसान के बाद राजकुमार लोन लेना चाहता था। अब बैंक वालों ने लोन देने से इनकार कर दिया है। finance company के मुताबिक राजकुमार पर अलग अलग बैंक का करीब इक्यावन करोड़ रुपए का लोन है। राजकुमार के मुताबिक वो पहली बार किसी बैंक में लोन लेने गया था। वहीं जानकारों का यह कहना है कि सिस्टम की गलती की वजह से ऐसा हो सकता है, लेकिन पूरी खबर जांच के बाद ही सामने आएगी। फिलहाल रुकेंगे एक और छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद देखिए बिहार में कोरोना का बढ़ता खौफ, अस्पताल।